हेलो नमस्कार दोस्तों, physical education Guruji में आपका बहुत बहुत स्वागत है। PTI परिणाम को लेकर क्या अपडेट चल रही है, क्या कोर्ट ने PTI का जो परिणाम है उसको रोकने के आदेश दिए हैं या PTI का परिणाम एक दो चार दिन में आ जाएगा, कोर्ट ने क्या आदेश दिया है, जो रिट लगाई थी उन अभ्यर्थियों की सुनवाई पर कोर्ट का क्या आदेश है, उस पर अपने चर्चा करने वाले हैं। इस वीडियो के अंदर मैं डिटेल से आपको समझाने वाला हूं। आपके लिए हम ग्राउंड से अपडेट लाने का प्रयास करते रहते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। PTI भर्ती से जुड़ी हुई हर अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से दी जाए। और साथियों, जैसा मैंने आप सबको बताया था कि आप और अधिक जानकारी पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल पर हर अपडेट दी जाती है, छोटी से बड़ी अपडेट दी जाती है। आप सभी साथी टेलीग्राम पर परिणाम को लेकर एक मैंने ऑडियो डाली है, वो ऑडियो जाकर भी चेक कर सकते हैं। आपको हर प्रकार की अपडेट दी जाती है। तो बा, बात कर लेते हैं PTI भर्ती 2022 का जो मामला है उस पर कोर्ट का क्या आदेश है। साथियों, मैं आपको बता दूं कि कोर्ट ने परिणाम को रोकने के आदेश नहीं दिए हैं। ये आपको क्लियर ध्यान में रखना है कि कोर्ट ने परिणाम को रोकने के आदेश नहीं दिए हैं। परिणाम आज भी बोर्ड जारी कर सकता है, कल भी जारी कर सकता है, या दो चार दिन में जारी कर सकता है, या इस महीने के लास्ट में जारी कर सकता है। परिणाम कब भी जारी किया जा सकता है, परिणाम को रोकने के आदेश नहीं है। लेकिन जो विवादित प्रश्न है उनकी उत्तर जांच की कमेटी बनाए। बोर्ड ने कहा है कि आप जो विवादित प्रश्न है उनके लिए एक कमेटी तैयार करें और अगर वो कमेटी का क्या निर्णय होता है उस पर पूरा परिणाम डिपेंड करेगा। अब देखिए साथियों, हाईकोर्ट ने PTI भर्ती 2022 में विवादित प्रश्न उत्तर परीक्षा परिणाम को चुनौती देने के मामले में जो विषय के विशेषज्ञ हैं कमेटी बनाने के निर्देश दिए हैं। वहीं कमेटी की रिपोर्ट के आधार पर पुनः परिणाम जारी करने के लिए अदालत ने कहा कि यदि प्रार्थी कमेटी की रिपोर्ट से संतुष्ट नहीं है तो वो नए सिरे से याचिका दायर कर सकते हैं। और अधिक जानकारी देख लेते हैं साथियों। देखिए, PTI भर्ती विवादित उत्तर उत्तरों की जांच के लिए विशेषज्ञ कमेटी गठित करने के आदेश विशेषज्ञ उनकी एक कमेटी गठित करें। जो चार सदस्यों की एक कमेटी होगी, वो कमेटी क्या निर्णय देती है उस पर पूरा परिणाम डिपेंड करेगा। तो ये बात आप ध्यान में रखना। साथियों, हाईकोर्ट ने बोर्ड को बोला है कि आप चार एक कमेटी, विशेषज्ञों की कमेटी बनाएं। उस कमेटी का क्या कार्य रहेगा, वो कमेटी उन प्रश्नों की जांच करेगी जिन प्रश्नों पर रिट लगी है और उन पर अपना निर्णय पेश करेगी। तो साथियों, पहले जो अभ्यर्थियों ने रिट लगाई थी उन्होंने याचिकाकर्ताओं ने प्रश्न पत्र जो फर्स्ट है उसमें चौदह और द्वितीय में बाईस प्रश्नों को चुनौती देते हुए बोर्ड से पहले उन्होंने रिट लगाई थी। बोर्ड ने उन्हें संतुष्ट नहीं किया तो उन्होंने हाई कोर्ट में जाकर याचिका दायर की थी और हाई कोर्ट ने कहा है कि विशेष विषय विशेषज्ञों की कमेटी बनाकर उनका हल किया जाए। तो अब जो कमेटी बनेगी उनका क्या कार्य रहेगा, कमेटी उन प्रश्नों की जांच करेगी। अगर कमेटी उन प्रश्नों में फेरबदल नहीं करती है, ध्यान रखिए साथियों, अगर कमेटी उन प्रश्नों में फेरबदल नहीं करती है, किसी भी प्रश्न का उत्तर चेंज नहीं करती है, तो परिणाम आपका यथावत रहेगा, कोई भी परिणाम में बदलाव नहीं होगा, परिणाम पुण्य भी जारी नहीं होगा। यह बात ध्यान में रखना। अगर जो कमेटी बनाई गई है वो कमेटी किसी भी प्रश्न का उत्तर चेंज करती है तो परिणाम दोबारा जारी किया जा सकता है। ये सारा कार्य किसका रहेगा, जो विशेष विषय विशेषज्ञों की कमेटी बनेगी वो कमेटी ये निर्णय करेगी कि परिणाम दोबारा आएगा या जो परिणाम आ रखा है वो यथावत रहेगा। लेकिन बोर्ड ने परिणाम को रोकने के आदेश नहीं दिए हैं, सिर्फ जो रिट लगी है उन प्रश्नों को संतुष्ट करने के लिए, उनका सही उत्तर देने के लिए कमेटी गठन करने का आदेश दिया कि कमेटी गठित करके उन बच्चों को संतुष्ट किया जाए जिन्होंने इसमें रिट लगाई है। तो आप ध्यान रखना, तो इसका परिणाम जारी कर सकता है, ये बोर्ड पर डिपेंड करता है। बोर्ड की जो कमेटी होगी वो कमेटी कब तक निर्णय देती है। अगर कमेटी आज गठित गठित होती है तो कल अगर कमेटी अपना निर्णय देती है तो परसों रिजल्ट आ जाएगा। तो बहुत जल्द रिजल्ट आ सकता है, कमेटी का निर्णय आते ही तुरंत रिजल्ट आ जाएगा। और ये सारा डिपेंड करेगा जो कमेटी बनेगी उस कमेटी के डिसीजन पर ही सारा डिपेंड करने वाला है पीटीआई का परिणाम। वो अगर चाहेंगे तो परिणाम दोबारा जारी होगा, अगर वो किसी भी प्रश्न का उत्तर चेंज नहीं करते हैं तो परिणाम यथावत रहेगा और जल्द आपको ज्वाइनिंग भी दे दी जाएगी। ये थी साथियों जानकारी पीटीआई भर्ती से जुड़ी हुई जानकारी। अगर अच्छी लगी तो लाइक शेयर कर दीजिएगा और अधिक जानकारी पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़ जाइएगा, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जहां पर आपको हर छोटी से बड़ी अपडेट दी जाती है। तो मिलते हैं कोई नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।